अपनी मन पसंद मूवीज देखने के लिए सब्सक्राइब करें अल्ट्रा फिल्मी को और बैल आइकन को दबाएं सब्सक्राइब करा उन्ट्रा जाली मन पसिति Οं सक्राइब का लिए सί एक लिए समयर सब्सक्राइब करतके लिएயल विए सत मिर दन्ट्राइब करें। झाल झाल हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हाँ हा गया है हज नहीं पर नाश now हाँ तुब मेसिज है'Me हाँ बड़ साफ कपोन आया था फिर हाँ जी पहला पोन आया था सद़रा आठ बड़ के सतरा सेंद पर दूसरा आठ बड़ कर नौ मिएट तीन सेंद पर यह तो मैसिज नोट करते है करते हैं पूरा चार सिट कंपित करता हूं साथ चार सिट लगते हैं तुम्हें पुलिस में भर्ती करवाना पड़े हैं माई बात्रूम का दरवाजा बन आगे इस परफक्लियोट आगे तुम छोड़ो मुझे चोड़ो यह रस्टी किसने बांदी डारलिंग तुमको तो मालूम है कि मैं इस इंशुरेंस कंपनी में प्राइवेट डिटेक्टिव हूं यह रस्टी तुमको गिराने के लिए नहीं बांदी थी बलके एक बोगस क्लाइन को पकड़ने की तरकीब सोच रहा था लेकिन यह नहीं मालूम था कि रस्टी डबल काम दिखाएगी क्या मतलब? देखा नहीं एक ही जख्यक्य में दोनों को गले से मिला दिया यू शटाब उठाओ हमारी कुर्सी से तरलिंग तुम घुस्टे का गरम है हम तबियत का नरम है अरे हम तो तुमको दिल में बिठा सकता है और तुम कुर्सी पर नहीं बिठा सकता पास बॉलिंग बॉस ये रसी किसे बांदी है? जी वो कम इंग साइड डार्लिंग रसी खोल दो वानना कोई तीसरा भी लोलग जाएगा ये क्या अरकत थी? जी वो बोगस क्लाइन को पकढ़नी की तरखीर सोच रहा था इसलिए रसी बांदी थी देखो मिस्टर जो आंदा दफ्तर में कभी आशी अरकत की तो याद रखो चुटे हो जाएगी जी तुम्हारा दिहान आज के लड़कियों में बहुत लगा राता है काम में नहीं सिटों ये मिस्टर डिसल्वा का केसा है डिसल्वा? मिस्टर एफ्जे डिसल्वा धाईलाक की इंशोरंस है उमर भी जैदा है उसके भाई की ये लड़की की स्वा उसका आगे पिछे कोई है भी नहीं मुझे ड़ट लगता है तुम इंक्वारी करो लड़की की उमर क्या है? यंग है नाम? अलिजबत टिसल्वा काम? मालूम में शादी हो चुकी है क्या? मिस्टर जो मैं लड़की की नहीं मिस्टर टिसल्वा की इंक्वारी के मितलग बात कर रहा हूँ आदमी कैसा है और इतनी बड़ी इंशोरंसे क्या मतलब? मैं भी किसी मतलब से पूछा हूँ सर बात यह जा मैं रहता हूँ वहाँ भी एक लड़की है उसका नाम भी अलिजबत टिसल्वा है वो भी यंग है और उसका भी सिवाए एक अंकल के और कोई है नहीं हो सकता है यह वही लड़की हो सद्रील से पहरे सद्रील से इंठ लड़की है सद्रील जोड़की है क्या शुब माई रहनें लिए उसका हुआ वहां रहने तो क्या पाईदा अंकल ने एक परसा भी नहीं दिया किटना किटना कहा मगर सब हवा में उड़ादी अंकल अपनी जान दे सकता है, मगर एक पैसा नहीं दे सकता समझ में नहीं आता, जादी इतने कंजूस नहीं थे ये इतने कंजूस कैसे होगी, कभी-कभी जी में आता है अंकल का गला दबाँ के छुटे कर दो लेंस, तुम पैसे के लिए पांगल जासा बात कैको करते है, कोई सुनेगा तो क्या बोलेगा क्या बोलेगा, बोले दो, हमको पैसा चाहिए, पैसे के बिना काम नहीं चलता मैं तुम्हारी पेंगे सु, कितने दिनों से तुमारा किरा भी नहीं दे सकी तुम हमारा फ्रेंड है, पैसे मिलेगा तुने देना, लेकिन सिर्फ किराय तुने नहीं जीने के लिए और भी बहुत कुछ चाहिए, मेरे पास क्या है, कुछ बिए, शौ के लिए भी पैसा दो तो क्या हुआ, शौ हम लोग चाहरी चाहरी के लिए कर रहा है, अच्छा काम है, कोई भी टिकेट दे देगा, हम लोग खुद सबके गर जाकर टिकेट बेश देगा काई को रहना मंगता उसका इदे रहने का हमको कोई फाइदा ने फ्रेश तु देता दे चैरी ठीका अंदर शो करता, चैरी ठीका अंदर रहता तुम चाहरी ची का बात बोलता, यहां तो सुब चाहरी में रहता है इस घर में रहन देता कौन? तुम मिस्टर जो को रखा, क्या वो रहन देता है? तुम हमको क्या बोलता, जो को इदर लाया कौन, हम लाया तुम लाया ठीक है, उसको हम लाया मगर रहने को कौन बोला, हम बोला, तुम बोला, हम बोला हमको आदमी थोड़ा ठीक लगा विचारा गरीब फ्लाक किदर जाता, पूर बॉय तुमको आर्मी ठीक लगा, बिचारा पूर बॉय हो गया लेकिन हमारा लिस्ट बिचारा पूर गल नहीं है उसका अंकल ने उसको पूर बनाया चुली हलो सिस्टर, क्या हुआ, कुछ जगड़ा हो रहा है हम तो दे लिए, इसे इच बासचीद करता है तुम्हारा चैरेटी शो कौन सा दिन को है साटेदे नाइट साटेदे नाइट टिकी पिकित सब दे क्या नहीं सिस्टर, अभी तो बहुत सारी बुक्स वैसे ही पड़ी है उसके लिए आपको थोड़ी महनत करनी पड़ेगी तुम्हारे बासे महनत कौन नहीं करेगा जब रास्तिक आदमी महनत करनी को तयार हो जाता है तो हम लोग घर का अदमी है ना यू नौटी गर्स जल्ली जल्ली तयार हो जाओ रहार्सल पर जाना है अभी हम अधिया करना अभी हाँ अभी हाँ जैजय जैजय यससर्व जिएक रोम यससर् बुल्मारनिंग सर्व बुल्मारनिंग सिराँ मैं तुमारे पिछले केस का रिकॉर्ड देखा थ प्रे अफिशन्टली है थैंकियो सर् लगे केस का क्या हुआ, मैं वहाँ गया था, चोरी का केस है, बहुत ही मामनी केस है, ये केस तुम हैंडल करना चाहते हो, आप खुम देंगे तो ये केस भी देख लूगा, लेकिन अंकल मैं कोई बड़ा केस हैंडल करना चाहता हूँ, इसमें कुछ अक्साइटमेंट हो, अजे, तुम भी बहुत तरखी करोगी, थैंक्यू सर, चीके, ये चोरी का केस मैं किसी दूसरे को दे दूगा, सर, सेटरड़ी इपनी कोई खास काम तो नहीं है, क्या, मैं एक शो देखना चाह रहा था, जा सकते हो, फिर भी नोट छोड़ते जाना, थैंक्यू सर, एक राजा की सौतेली रानी थी, महल के अंदर, जो कहती थी, मैं हूँ जग में सबसे ज्यादा सुन्दर, ए मेरे शीशे, कौन है जग में सबसे ज्यादा सुन्दर, राजकुमारी, राजकुमारी, तेरी बेटी, इसी महल के अंदर, हुआ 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 ह कर दो और दो दो हूए रख इसा दो हाँ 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 यौँआर वारां यौँड़ उौँआर नदकता सोनी लुट यौपड़ यौज़ यौण यौवड़ हुआ हुआ है है लड़की जाने कौन है ये लड़की सूरत की भी है अच्छी ना घबरा तू ऐ लड़की हम है तेरे साथी इस घर में तू खुशी सरी ए मेरे शीशे अब बता कौन है जग में सबसे ज्यादा सुन्दर राज कुमारी तेरी बेटी रहती है जो अब दूर कुटियों के अंदर कर रहती है जब लो भी के तेरी इंदर के जब लो राज सुन्दर का जब लो कि अंदर के जब लो कि मुदушки के लिए मैं टूर को अंदर ऐस धे लो कि हम तो पन ऊंदर को खुट जब लो जसा दो सिब्सार गाजब। लुट फजो लुटाई भॉटा लुटाई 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 अब बताए शीशे कौन है सुन्दर तेरी बेटी राजकुमारी अब है राजकुमार के साथ मैं हसीना, नाजनीना, मैं हसीना, नाजनीना कोई मुझसा नहीं, कोई मुझसा नहीं, नहीं मैं समीना, मैं है जबीना, मैं समीना, मैं है जबीना मुझ में क्या क्या नहीं, मुझ में क्या क्या नहीं, नहीं मैं कियामत की पहचाद हूँ एक बिजली और तुखाद हूँ मैं मुखो कोई मान हूँ एक आशिकार मान हूँ जो मेरे पास आए सुकुने दिल पाए फिर जाए ना वो कहीं कहीं मैं हसीना ना सनीना कोई मुझसा नहीं कोई मुझसा नहीं प्यार के जिन्दगे ही मिले मैं जलू तो पट ना जले मौत मेरे कहें पर जले निगाहों से में खिलू हर जिसको भी मैं दिखो वो जान देते वही वही मैं समीना मैं जबीना मुझ में क्या क्या नहीं मुझ में क्या क्या नहीं प्यार की मैं हूँ एक दास ता मेरे दम से है दुनिया जवा नहीं तो बहारे कहा मेरे बस में है सारा जहा मैं हूँ शोजा मैं हूँ शबनग मैं हूँ नगमा मैं हूँ सरदग आजुके है मेरे आगे ये चांद और सितारे ये आसमा और जमी जमी मैं हसेना मैं समीना कोई मुझे सा नहीं मुझे में क्या ये नहीं नहीं मैं हसीना मैं समीना कोई मुझे सा नहीं मुझे में क्या ये नहीं ही नही इए जो बहुत अच्छा हुआ क्या मामू यह तो पब्लिक जल जल जा क्या बात करती है पब्लिक में तो कितना अदमी बेहुश पड़ा है यहां भी कोई बेहुश पड़ा है अच्छा हम जाता है अब मैं यहां क्या करूँ बिचारे ठीकेट भी बेचा दिल भी बेचा अब तुम अपना सीट बुक कर लो गंदी हलो बहुत खुबसरत लग रहे है आई नहीं क्या देखे मेरी आंखों में जांक कर देखा तुम्हें यकीन हो जाएगा कि तुम बहुत खुबसरत ऐसे लगना जैसे आसमान से की परी उतर आई परी से भी खुबसूरत परी से भी खुबसूरत वन मौ प्लीज तेंक यू किसकी इजाश से दस्मी लिए पोस बहुत अच्छा था फुला दर्माजा इजाधत दे रहा था तो उसका बच्छा निकाला अहाँ केमरा चोरी का नहीं है अगर आप ऐसा करेंगे तो कल अपने अख़बार में हेडिंग में आ जाएगा पुलिस का जुल्म आप प्रेस रिपोर्टर जी हाँ इनका इंटर्वी और फोटो लेने के लिए आया हूँ लिज मैं नीचे इंजार करता हूँ आप के लिए क्या मंगा कुछ मंगाने की जरूरत नहीं जैसी खुबसूरत आप है ऐसा ही खुबसूरत आर्टिकल आप की तरफ से हमारे पेपर को चाहिए पूचिये सवाल नमबर एक आप इतनी दौलतमन होते हुए ये शो क्रती है charity के लिए आजकल के दमाने में लोग बाप के लिए कुछ नहीं करते और आपने चचा के लिए इतना बड़ा charity show कर दिया मैं ये शो अंकल के लिए एक ही बात है अंकल के लिए यांकल के बच्चों के लिए आप कैसी बात करते हैं मेरे अंकल का कोई बच्चा नहीं? कोई बात नहीं, आज नहीं है, तो कुल हो जाएंगे? लेकिन मेरे अंकल ने शादी नहीं की देर शादी में होती है, बच्चे में नहीं आप समझते क्यों नहीं, मैं एतिम बच्चों के लिए एशो करती हूँ यत्रीम बच्चे जब आपके अंकल की शादी ही नहीं हुई तो बच्चे यत्रीम कैसे हो जाएंगे आखर आप हाथ दो कि मेरे अंकल के पीछे क्यों बढ़ गए हैं वो इसलिए कि मैं आपके अंकल की सही तस्वीर अपनी नजरों के सामने देखना चाहता हूँ आप मेरा इंट्वी लेने आएं या मेरे अंकल का अंकल को इंटर्वी में इंपोर्टेंस इसलिए दे रहा हूँ कि अंकल आपकी लाइक में बहुत इंपोर्टेंट थे मेरा मतलब है कि बच्पन से आपकी देखभाल भी उन्हों नहीं की और धाई लाज रुपए का अपना इंशोयत करवाए जिसका हफदार भी आप ही को बनाया क्यों ठीक है ना ए मिस्टर आप प्रेस रिपोर्टर है ये सीएडी पोलिस महरबानी करके आप बाहर चले जाए लेकिन अभी मेरा सवाल नमर दो बाकी है आपका सवाल नमर दो और आप दोना भार दो मगर मगर मुझे तुम पर तरस आता है क्या मतलब लड़की बहुत तेज है मैं थोड़ी देर में बोर हो गया सोचता हूं तुम्हारा हो लाइक क्या हाल होएगा जयादा पक्राश मकरो ओ आम सॉरी तुम इंतिजार करना पड़ा इसार राइट आप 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 क्या हो एट नहीं कुछ नहीं प्रोज तुम इतनी बातें करते हैं इतनी बातें करते हूं आज एकदम चुक आज मैं तुमसे बहुत से बाते कहना चाहती हूं जिन्दगी भरकी लेकिन अलफाज इतने कम है समझ में याता कहां से और कैसे शुरू करूं आप आप आज मैं भी तुमसे कुछ कहना चाहता क्या हम रोज मिलते हैं अब जी चाहता हमेशा साथ रूए इस तरह प्यार करते करते जिन्दगी गुजार दूए चोटी सी चीज़ तुम्हे सब कुछ समझा रहे हैं प्लेज अंकल अंकल शाथ शादी की इजाज़त नहीं देंगी अंकल की फिकर मत करो लिस उन्हें मैं मना लूँगा लेकिन पैसे कहा है उफो लेज तुम्हें शादी मुझ से करनी है या पैसे से तुम नहीं जाते है जे मैं शादी में बहुत खर्चा करना चाहते अच्छे कपड़े, जेवर, पार्टी, रेसेप्शन, धूम था रिले ने बिग वे बस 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 पैसे के लिए इतनी दिवानी मत पस और फिर जो कुछ मेरे पास है तुम्हारा ही तो है है न हाँ कि अग्वारे दोजए खागी तूदर क्या देखता? Mr. George de Cruz, son of George de Cruz, तु मुदर क्या देखता? उदार में टेलिफून देखता था! dairy सिमने कितना अच्छा टेलिफून लगान नहीं डबल ग४ेड्रॉम ay लीडिप बी यू फूर तुम हमको फूल बनाताह तुम टेलेफून क्ड़ टेलिफून को नहीं चोकरी को देखता था चोकरी तुम के टेलिफून 2 एकमयदा? इसका अंकल पैसे नहीं बेशता है? हम उसका बात करते ता वो ठीक है, तुम काई को उसका बात करता है Don't forget, तुम हमारा पेंगेस्ट है वो तुम्हारा पेंगेस हो या हमारा रेंज किसी को नहीं देगा Lucy, बहुत रात हो गया सुने दो ना बिचारे को नहीं सोएगा, तब यद खराब हो तुम क्या बोला? मैं मैं बोला कितना अच्छा है साथ में सोता है, साथ में उठता है मैं तुम लोग बशोड़की काभी नहीं जाओंगा हम जानता तुम इधर ही रहेगा तुम बहुत अच्छा आग्मी है लेकिन तुम लोग का क्या मतलब है तुम लोग का मतलब तुम लोग तुम लोग ? शुट अप Mr. तुम हमारा नाम ले सकता मेरा बारा sister का नहीं इसको sister बोलो ओ, नो सुजी इसका जो मन में आता है बोलनी दो ये Lucy बोलता हमको बहुत अच्छा लगता तुमको ब elementos को बोछु के लगदा, इसको बुर सिस्टर के लगा तुम कर समय झाए मिजी, कुल लगता है तूम क्या इसको प्रपली हैंडल करेगा, सूजी तुमको प्रपलीहांडल करेगा वेके पुट्टू लेसेन, Mr. Doubleside तुम मेरा सिस्टर का नाम लेगा तो अच्छा नही होगा वेके ओफ लोग कहते हैं, दो मुल्ला में मुर्गी मुर्दार होती है घलत यहाँ दो मुर्गियों में मुल्ला मुर्दार हो रहा है अंकल सिर्यूस लेस लेस, अभी भी तुम्हारा टेलीग्राम मिला अजे, अंकल चले गए अंकल गुजर गए, अंकल गुजर गए अंकल गुजर गए? यह सब कैसे हुआ? लेस, कल शाम को तुम मेरे साथ थी अंकल की बीमारी के बार में तु कुछ नहीं मता है कल रात मुझे अचानक फोन मिला के अंकल को हाथ एटक हुआ है जल्दी आओ, मैं उसी वक्त रवाना हुए मैं किसी को किछ बता भी नहीं सकी अजे, मैं बिल्कुल अकेली हूँ मेरी मदद करो अजे मैं बिल्कुल लाचार हूँ अजे प्लीज मेरी मदद करो, प्लीज हाँ, मुझे अपना अड्रेस बता दो हाँ, चाओरी हाँ, ठीक है, सीधा रास्ता में जल्दी पहुंच जाओंगा क्या, उसके नजदीक है हाँ, हाँ तुवर्स राइट हाँ, क्योंट वरी मैं बस अभी जल्दी निकल रहा हूँ मैं कमें सर, कमें सर मुझे दो-चार दिन के लिए चुट्टी चाहिए क्यों वो मेरी गल्फरेंड न लेज उसके अंकल के अचानक डेथ हो गई है उसने अभी मुझे टंकल पर इंफर्म किया है बेचारी अकेली है, मेरा जाना बहुत जुरूरी है वेरी सेट निउस जाओ मगर जल्दी आने के कोशिश करना थेंक्यू सर मेरा झाल वेरी आने कोशिश यहाँ वेरी आने क्यों जल्दी आने के इंप अँज़ निए निए कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ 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 है प्लामधाज भेता शिलमाजण कि अजो फिलमाज़ THIS वुआ हुआ है अर torpedo कि अजे कि अजे वुआ है तोपम है कर दो बेंग मिस्टर डिसिल्वा का मकान मालूगा है? आप इस लास्ते से जाहिए वहाँ आपको बहुत बड़ा मकान मिलेगा भाहिए थैंक यवरी मुच्छ इसानाइ में अचऩ का मुच्छ आप, धृट, इसवा मु स्फिवन धाश खूर मुच्छ आप शैद्सटर अजय हैं जहन, आपनने आने में बहुत देर कर दिय है अर आशने में कार ख़राड होगी षी तारा आशने मेरी कार अखरार होगी थी जर वा से अखाना ? अचानक बीका दरा बहन गया , पिछारी समझ ना सके इससरी बाएल लेस का ? वेल पर अपने कमरे में, आये दर्शिताई लेस ? मैं आजाहू लेस ? प्रीज, इन्हें डिस्ट्रम न कीजिए, मैंने इंजेक्शन दिया है, इन्हें ज्यादा से ज्यादा रेस्ट की दूरत है I'm sorry, doctor. आईए, इन्हें अराम करने देजिए, come on. बहुत देर हो चुकी, अब जल्दी दफन करना चाहिए, वरना डर है कि लाश बिगड़ने लगेगी. आप में इनके रिष्टेदारों को नहीं बुलाया? रिष्टेदार? आप देख रहा हैं कि इस घर में मेरे सेवा दूसरा कोई आदमी नहीं है, और फिर लिस्ट को ऐसी हालत में अकेला चोड़ना भी ठीक नहीं. नहीं, लिस्ट को अकेला नहीं चोड़ना जाए. मुझसे बताएए ना क्या काम है. देखिए आपको तकलीफ तो जरूर होगी. आप फादर गंसालवेस से मिल लीजे. फादर गंसालवेस? जी हाँ, वैं चर्च के फादर है. चर्च कुछ ज्यादा दूर नहीं है. पहले दाहेने हाथ की तरफ चलिया, और फिर आगे चलकर बाईं तरफ मुर जाएए, सामने ही चर्च मिलेगा. मैं इसके लिए… जी है, ऐसी कोई बात नहीं. मैं उनसे मिल लेता हूँ. तैंक्यू. क्या बात है? जी मुझे फादर गंसालवे से मिल ले है. वो मैं ही हूँ. गुड इवनिंग फादर. गुड इवनिंग. मुझे आपकी मदद की जरूरत है. मदद करना तो मेरा फर्स है. क्या बात है? जी, यहाँ पास मिस्टर डिसिलवा का मकान है. वो बेचारे गुजर गए. मैं यहाँ पर नया हूँ. किसी को भी नहीं जानता. इसलिए उनके दफनाने के लिए कुछ आदमी, कॉफिन और कुछ सामान की जरूरत है. सब इंजाम हो जाएगा. लेकिन कुछ देल लगेगी. जल्दी नहीं हो सकता फादर. क्योंकि डॉक्ट सामने कहा है, तेर हो जाने से लाश खराब हो जने का डर है. फिर भी, जितनी जली हो सकेगा कोशिश करूँगा. थैंक्यू फादर, थैंक्यू बहरे माच. सुनिये, कौन सा माकान बताया आपने? जी, यहाँ नजदीक ही है, बहुत बड़ा घर है, आसपस कोई घर नहीं. अच्छा. क्योंकि इन्हीं कृता तेश्ट. क्योंक' अ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तो, है घर भूज अ कर दो चाहिए में जान जाना जाने जाना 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 की जाना है सबकर चीख हो गया कोई ट्रबल करेंगी चिन फादर ने बहुत मदद की सब काम अची तरह हो गया लेज कैसे उपर है तबियत बिलकुल चीख है अच्छा अच्छा आप मैं जादा चाहें जाएंगे आप हाँ और मरीजों को भी देखना है थैंगे डाक्टर थैंगे बेर मा अच्छा आप हो अच्छा आप मैं ने प्लीज प्लीज तुमने बड़ी महरवानी की मेरे पोन ने अपनी जीटी चोड़कर चल गया है मुझे आना ही चाहिए था, इसमें महरवान नहीं प्यासी तुम पहली बार मेरे घरी, ऐसी हालत में आए, मैं तुमेरे सिर्फ भी नहीं कर सके मुझे पता भी नहीं चला तुम कब आया लेस, कैसी बाती पर रही तुम मैं सुचती हूँ, अगर तुम नहीं आती तो शायद अंकल की लाश में दफ़ नहीं हो सकती थी तुमें ऐसा नहीं सुचने चाहिए थी कर दो लेस कौन है आप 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 कौन है जी मैं सामने वाले गाओं में रहता हूँ और इतनी रात के यहां किसलिए जी मैं डाक साब से मिलने आया था डाक साब तो जा चुके हैं क्या आप मुझे बता सकते हैं डाक साब कहा मिलेंगे मुझे मालू नहीं बड़ी मुच्किल हो गई मेरा लोड़का बहुत बीमार है मैंने सुना था कि डाक साब आये हुए खेर गुड़ नाइट बता नहीं डाक साब कहा मिलेंगे छाब लागे लेस्ट लेस्ट क्या बाच है माच मेठ देखने आई मैं कफी देने कि ली नीची चेनी तुम अक्तक सोईने इस? मैं सो तो गया था मगर अचानक आँख खुल गई Liz, ऐसी कौन सी लड़की हो सकती है जो तुम्हारे अंकल की कबर पर जाकर रोई क्या मतलब? एक लड़की बिलकुल तुम्हारे जैसी रोती हो जा रही थी मैंने समझा तुम हो मैं उसके पीछे पीछे जाने लगा देखा वो ठीक तुम्हारे अंकल की कबर के पास चाके रोने लगी और जब मैंने लेज कहका फुकारा पल्टी वो कोई और ही थी अजय मैंने सुना है कोई और अंकल से लब करती है उसे कभी देखा नहीं शायद हो ही होगी काफी प्योगी नहीं रात बहुत होगी अब सुना चाहिए बुनाइट अजय अलो लेस रात को नीद अच्छी तर आई थी ना नहीं अजय मैं तो रात तर परिशन रही अंकल की सुरत बार बार मेरे आँखों के सामने खुंगती थी अचानक शौक लगने से अक्सर ऐसा हो जाता है लेस क्या तुम्हारे अंकल पहले से बीमार रहते थी नहीं एजय उन्हें कोई बीमारी नहीं थी उनके सहट से बिलकुल नहीं पता चलता था क्यों बीमार है तो फरी सब कुछ हुआ कैसे परसू आधी राग क्या वख तचानक चलीफोन पर पता चला क्योंने दिल का दोरा पड़ा है तुम्हें खबर करने कि मैंने हर तरह कोशिश की लेकिन तुम नहीं मिले सुबह यहाने से पहले मैंने तुम्हें टेलिग्राम दिया और जब मैं यहां पहुँचे तो अंकल आखरी सांस ले रह थे जजबात ही ना बनूलिज हौसल रखो चल्दी करो तुम्हारे लिए चुपा के लाया क्या बात अरे बात करने का टाइम नहीं है उसने तुम्हारे ब्रेकफ़स्ट लांच दिनर सब बन कर दिया हमने चोरी-चोरी से लाय चलो चली खाओ जल्दी खाने के लिए तो इस्पेशल मूह लगाना पलेगा ओफो सब एक साथ मूह में रख लो फिर दीरी-दी खा लेना मैं भी कोई नहीं हूँ यह अफते बर के राशन एक साथ खाच जाओंगा यह हम नहीं जानता है चलो वो खुला यूँ यूँ I'm sorry darling आपको बहुत देर हो गया वन क्या करेंगा सूसी आज़क से बूठ चगरा किया अरे तुम्हारा थोबरा कैसे सुल गया तुम बुलता करें को नहीं चबाने दो चबाने तुम क्या चबाता खाना खाना? कौन दियो तुमको खाना में? रात का खाना रात का खाना तुम दिन को चबाता? वो दिन को खाता रात को चबाता हम रात को खाता दिन चबाता I'm very careful साथ कूरे किर नहीं का अङ्राइन कर फुर ऑर उपी जांके नहीं है, जब चारा ने का चुल सका है त्हश्क रवादन ही ऐदा पूछा गरा है प्या क्ऌर ल्हारा है ऐ चर44 डंगरती पैगाECT है आज इसको जाएंगा जो, तुम चाय की तर नाएगा तुम भीमार हो जाएगा पहले नानो, फिर चाय की ओ, हम इदर वेट करें दार्लिंग, मेरे वयाहन तुमको बढ़ी तकलीव हो रही है I'm very sorry तुम इतना जोर सी कहे वह बोलता मैं? जल्दी सुनने में आते हैं, जल्दी काम होता है प्यार में आदमी कभी-कभी बढ़ जाता है उदर तुम बस ने इधर मैं फट गया आइसता बोलो, हम बहरा नहीं है हम कुछ सब सुनाई देता है तुम जल्दी नालो, हम इधर एजवेट करें तुम इधर मत वेट करो, ऐसा करो जब तक तुम चाय गर्म कर लो मैं आले कहाँ मैं, तुम कितना अग्रोल है हमको दो मिनत बैचने भी नहीं देता तुम पाज में दो घंटे बाई जाना मगर अभी जाना, मगर अभी जाना पाइम खराव है जो, बिना खुला मा छोड़ना अरे बबाबा, तुम नहीं कितना अग्रम करो जाओ जाओ जो नीज, नीज क्या बात है अंकन को ये जू बहुत बसंदे वो इसके उमें इतना खो जाते थे कि मेरी बात भी नहीं सुदेते ठीक है पर कब तक ये तुन इस घर में बूंचती रही मैं देख रहा हूं जो अक्षे अंकल की डेथ हुई है तुम बहुँ ज्यादा एमोशनल हो गई है लेस तुम्हारे लिए ठीक नहीं क्या करूं जे डैडी मुझे इतना नहीं याद आते लेकिन मैंने अंकल को अंकल को मरते देखा है इसलिए अंकल मुझे बहुत याद आते डैडी के बाद उनोंहीं मुझे पाला था अब ऐसा लगता है वो मरे नहीं इस घर में चल फिर रहे पर ऐसा सोचने से वो वापस तो नहीं है यह तो मैं भी जानती हूँ तो पिर ऐसा क्यों सोचती तू लेस मेरे ख्याल मैं अब तुम्हे ये खार छोड़ देना चाहिए छोड़ देने चाहिए मैं इसलिए कह रहा हूँ यहां तुम्हें मौत देखी इस घर में रहोगी तो अपने आप से उलिष्टी रहोगी यहां से बाहर चलो और अक्मसफेर चेंज हो जाएगा तुम्हेरे मन को शांती मिलेगी मगर कहा चले मेरे साथ तुम्हारे साथ हां लोग क्या कहेंगे क्या कहेंगे तुम भी नई दुनिय में पुरानी जमानी की बात करती है खेर लोग कुछ भी कहें मैं तुम्हें इस खर में अकेला नहीं रहने दूँगा मिस सूजन फरननिस तुम अन्वेरे छोकरी होकर दूसरा आदमी का वस्ते बरी करता, ये बिल्कुल अच्छा बात नहीं है मादम लूसी फनानलस, तुम्हारा भी शादी नहीं हुआ दूसरा आदमी के लिए जानना ये बिल्कुल अच्छा नहीं है पर तुम अंडर एज है मैं I am not अंडर एज, हम बाइस साल का है I am not a man, सारा स्विक का लोग सुनेगा सुनेगा अच्छा होगा जब मुहालेवारे पूछेगा तुम इतना इतना राथ किसके लिए जाता फिर तुम जवाब देना हाँ हाँ हम जवाब देगा हम बलेगा हम जो को लव करता तुम लव करते है जो को तुम लव करता जो हमको प्यार का नजर से देखता अब आंग फेरेंगे, उसका आंग ठीकालब तुमारा हाथ में दाल देगा Oh no, तुम योका आखी निकलकर हमारा हाथ का अंदर रखेगा तुम उसको अंदा करेगा इन दो बिनों के चक्कर में मैं तरूर अंदा हो जाऊँगा, आज तो तो पिसरकारी जग़ा ठुना हो अंदा लब होता है जो को आने दो, आज पशला हो लाइश मंगता आने दो, आज पशला होता, आने दो, आने दो अरे दिल हमारा हुसन वालों का अखाड़ा अखाड़ा हो गया अपने ही हाथों से खुद अपना अपना कबाड़ा हो गया एक अनार दो बीमार कैसी उलजन में हैं प्यार बड़ी मुश्किल है हाँ बड़ी मुश्किल है हाँ बड़ी मुश्किल है एक अनार दो बीमार कैसी उलजन में हैं प्यार बड़ी हाँ बड़ी मुश्किल है कोई मेरे कोई मेरे दो टुकले करके रोक दे इस बंबारी को इक टुकला शोले को दे दे और इक टुकला चिनकारी को इस चमेले से यारो मैं खबरा गया इस चमेले से यारो मैं खबरा गया दिल धड़कने लगातर भी चक्रा गया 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 मेरी खातिर दो दो यार मेरी खातिर दो दो यार लड़ने मरने को तैयार बड़ी मुश्किल है हाँ बड़ी मुश्किल है एक अनार दो बीमार कैसी उलगन में है प्यार बड़ी मुश्किल है हाँ बड़ी मुश्किल है हो हो बड़ी मुश्किल है उपर वाले उपर वाले ने मुझे को दो कान दिये दो आखी मिल जाते जो दो दिल मुझे को फिर यू न उखड़ती सासे तो के चत्कर में मेरी अकल भच गई मैंने खेली थी सिंगल दबल भच गई दबल भच गई बड़ी समझे मुझे को यार चोटी है मेरी दिल्दार बड़ी समझे मुझे को यार चोटी है मेरी दिल्दार बड़ी मुश्किल है एक अनार दो बीमार कैसी उलजन में हैं कारवार बड़ी मुश्किल है आप मैं तुम्हें कई बारता गीत कर चुका हूं लेकन तुम अपनी हरतों से बाज नहीं आते तुम्हारा दिहन काम में कम लड़कियों में जयदार आता है मगर सर अगर मगर कुछ नहीं आज से तुम्हारी चुट्टी चुट्टी अगर के साथ मगर सर कितने दिन की जिंदगी भर की जिंदगी भर की जिंदगी भर की Mr. De Silva Good morning De Silva कौन De Silva इस मकान के मालिक मैं वो De Silva नहीं तो वो De Silva का गए कबरस्तान गए कबरस्तान किसी को पोचा ने गए क्या जी वो खुद पहुच गए तो खुद पहुच गए जरा आप किलियर करके संगेगी में Mr. De Silva मर गए मर गए तो पिर मेरी मर गए आप तो रोने लगे क्या बात है अरे वो तो दुनिया से निकल गए मुझे नोगरी से निकल वा देंगे अब मैं क्या करूँ आप इदर से आये थे ना अब आप इदर से चले गए तेंक्यू हाँ जाता हूँ तुम्हारा लड़का कोई बच्चा तो नहीं बड़ी उम्र का आदमी है पिर गुम कैसे हो गया वो अपने छोटे भाई रमेड से मिलने गया था आज तक वापस नहीं आया मेरा वही एक सहारा था साहब तुम्हारा छोटा लड़का कहा है वो अपनी बीबी के साथ यहां से बहुत दूर रहता है चौरी के पास बहुत बुरा है पक्का शराबी मेरी अवलाद है इसलिए कह नहीं सकता कितना बुरा है मेरी आवरत भी उसी के दुख में मरी है साहब क्या तुम्हार अपने छोटे बेटे पर शक है और रात पर माबाप कैसे शक कर सकते हैं साहब लेकिन वो अपने छोटे बाए के पास क्यों गया वो उसे समझाने कहा था साहब कि बाप का कुछ ख्याल करें अपनी बुरी आदते छोड़े तुमने रमेश से कुछ पूछा नहीं वो काता परकाश यहां नहीं आया फ़कवाइट के लिए मेरी मदद कीजे साहब मैं गरीब आदमी हूँ जिंदगी भर आपको दौाय देता रहूंगा साहब खबराओ नहीं खबराओ नहीं सब ठीक हो जाएगा हमारे काम ही मदद करना है अपने बड़े लड़के की तस्वीर दे सकते हो हम गरीब आदमियों के पास तस्वीर कहां से आई साहब उसकी तस्वीर से हमें मदद मिल सकती है मैं कोशिश करूँगा साहब शायद उसके किसी दोस्त के पात मिल जाए चल्दी पहुंचा दीजेगा मैं इंक्वारी शुरू किये देता हम भगवान आपका भला करें साहब भगवान आपको उस्टुखी रखे किसे मिला आपको गड़ाप्टर नून मुझे मेडम से मिला मुझे? क्या काम है आपको? आपके अंकल ने मुझे से अडाईलाग रुपए उधार लिये थी ये परनोट भी मेरे पास मौझूद है ये कर्ज आदा कर दीजे अंकल का कर्ज है मैं क्यों आदा करूँ? इसलिए कि उनके मरने के बाद जैदात की हगदार आप है और इंशूरंस कंपनी के रुपों की भी हगदार आप है इंशूरंस? आपको कैसे मालूँ? हाहा! कारज देने वाले को सब कुछ मालिम करना पड़ता है मेडम मुझे सब कुछ नहीं मालूँ तो फिर मुझे लेगल एक्षन लेना पड़ेगा क्या मतला? देखे मिस्टों गुस्टा करने की ज़रूरत नहीं इस बिजाए को कहरे कान उनका कुछ पता नहीं आप इनके सॉलिसी दे से बात क्यों नहीं करते उनका डेस मैं आपको देता हूँ मैं जानता हूँ मैं उनसे मिल लूँगा बाइ-बाइ रुके मैडम इस बात का जतनी जल्दी फैसला हो उतना यह आपके लिए अच्छा है मैं इसको एक पैसा भी नहीं दूगी अंकल से जाके क्यों नहीं मांता लेस क्या कह रही हूँ अंकल की देथ हो चुकी है ओ मैं स्था हमार अंकल सफा हो गया हम उसको लाज टाइम में कबर में उतारने को भी आनी से का तुम कहां साय हो बात्रूम से क्या मैं एक्च्वली हम आया लेंडन से हाई लेस का कजीन हाई कजीन क्या नाम है जोजात प्रांसिस रोम्यो डिसल्वर पूरे खानदान का नाम है यह वाल शॉटकट बनाएंगा तुम खाली जो बोलने को सकता है बात तुम काई को बीस में बोलता है अपने कजीन को बात काने को दो मैं तुमको नहीं पैच्छानती मिस्टर वाल तुम नहीं पैच्छानेंगा जबी हम लोग बहुत चोटा होता हम लंडन को गया बड़ा होकर वापस आ गया क्यों वापस आ गया? तुम्हारा साथ शादी बनाने को यू? ओ येस अंकल हम लोग का शादी जबी हम लोग छोटा होता पक्का बनाया तुम जैसो के लिए हिंदुस्तान में आश्रम होता है वाट? आऐसे कि वाट उपैसेट करे कानि वाट वाट उतक के भाट तुम जा खनेंजचेवर निख स्कत्त जरिया होताद कै ब चरह करेंगा जर्म हम लोग गर डीा तुम्हारा दुन्या में भूए नहीं मारीर हमारा प्रादी हमारा शुमाट बन जर्थ हमारा मंगें पर दूसरा लर्का के साथ मिलके हमारा इंसाइक भूनाया वेरी गुड, वेरी गुड, हमको गल सी भार निकलता है आश्रम में जानी का बोलता है हमारा कोई पर नहीं है किदर इंसाफ, किदर इंजस्टिस हम अपना घेराओ सक्सेस्टोर बनेगा इदर ही मरेगा, उपर अंकर के पास जाएगा, उसको कप्लान करेगा हमारा शादी ऐसा लर्की के साथ कई कुपक्र किया अचीब आदमी है, वेको क्या ड्रामा कर रहा है तुम इसे बिलकुल नहीं पहचानती अचे मेरे समझ में नहीं आता मेरा एक कजन इंग्लेंड में है जुरूर, उसका नाम जो है मगर मुझा इसको नहीं पहचानती कहीं ये बिचारा तुम्हारा कजन आ हो, नहीं तो इतनी दिलेरी से अंदर कैसे आता इसे अंदर ले आना चाहिए माकर क्यों? इसको घर में लाने से क्या फाइदा? एक फाइदा है तुम कहती दिने हम दोनों साथ रहेंगे तो लोग बद्वनामी करेंगे यह साथ में रेगा तो को बोल नहीं सके काई को करतन पकर के बहार नकालता है हाथ पकड़के अंदर लेके गाता है तुमारे डबल पोले सी हमारा समझ में नहीं आता है पर अपन चांस लेंगा काई कुछ शादी का माम लहाए ए मिस्टर शादी वादी का माम लहाए अर्य, काई भी तक नहीं चाँछेगा अपन वेगे करेगा जब तुमारा मूठ बनेगा हमारा मूठ अभी नहीं बनेगा तो आम भी कभी नहीं बोलेगा बख बंद करो अंदर चलो वह ब ररीगोड, चलो चलो एट तरवाद बंद करो प्लीज बेरीगोड क्या पैसे मिलने तक मैं जैन ही करती रहूंगी और कितने कावज़ाद है थोड़े से और रह गये हैं वकील बिचारा भी क्या कर सकता है कामुनी कारवाई तो पूरी करने ही पड़ेगी और फिर आपकी जायदत भी तो कम नहीं अभी इंशोरंस के अड़ाई लाप रुपए भी तो आपी को मिलने हैं अगर इतने सारे कावज़ाद अपरूफ होने में कितने परस लगेंगे कुछ वक्त तो लगी जाएगा लेकन आप खुछ नसीब हैं कि मिस्टर अजय ऑफिसर है और बतौर गवा साइन कर रहे है वरना आजकल तो बाप साइन करके मर जाता है और बाद में उसके बेटों को फिर दुबारा साइन करना पड़ता है वकिल साब एक बाद माद मा बुल गया है ये रुपया इनको मिलेगा या इनको अलाद को आप मजाग कर रहे हैं लेकिन मुझे पैसों के बहुत जरूरत है इसका मैने पैसी बंदोबस कर रखा है ये लेजिए जब आपको मिल जाएं तो मुझे लोटा दीजिएगा थैंकी सुमच आ मेरे कले लगजा हो जाने जाना खुशी है जिन्दगी है नई दुनिया मिली है आ मेरे कले लगजा हो जाने जाना आ मेरे कले लगजा हो जाने जाना दिल की कहानी मेरी सुन ले जुबानी मेरी मस्टी के खाब क्या क्या देखे जवानी मेरी निगाहों में नशा है निरानी बे खुदी है आ मेरे कले लगजा हो जाने जाना आ मेरे कले लगजा हो जाने जाना मेरे जो दिलने मामो मैंने वो सब कुछ पाया तूने मुहबत दे दी दौलत मुकतर लारा तू मेरे साथ है तो मुझे फिर क्या कमी है आ मेरे गले लगजा हो जाने जाना आ मेरे कले लगजा हो जाने जाना खुशी है जिन्द जी है नई दुनिया मिली है खुशी है जिन्द जी है नई दुनिया मिली है आ मेरे कले लगजा हो जाने जाना अमेरी कलेल की जाना हो जाने जाना यहाँ जान्या जाना साथ, पे हम जलाज जाना है आप मेरा देखे जाना भाया तो ढ़ाय एक 1 घ्रचानी क Tagd만 ते हअना जाना कि आसनी जाना जोगा है रादstones तरहा हो मतोदानी मिशीठ कैना के जाना मैं कैसे लगते हुँ आपको स्थुखी रखे, बगवाल आपको स्थुखी रखे, सरकार मैं कैसे लगते हुँ? अब्सलूटली न्यूपैशन, वर्य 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 व्यूटिफुल रीली? रीली? तुम अकर ब्यूठी कॉम्पटिशन में जाता, लोग तुमको ब्यूठी कुएन बना के बोर में बेजदेता विचे हमको मंगने तोडना पारते मिस्टर जाता मदबूरु प्लीज के क्वाई हम उर्डू समझता है, बट वाई किव क्वाई मॉर्निंग ब्यूटी देखकर खौवा बोलता है, मुर्गा लोग बोलता है तुम्हारा ब्यूटी देखकर हम काई को नहीं बोल सकता है, हम तो आदमी है देखो, तुम बहुत ज्यादा बोलते हो, क्या इंग्लें में सब तुम्हारी तरह बोलते हैं, याने मेरा मतलब बहुत बोलते हैं Oh no, उदर तो 60 सिकेंद में 120 वर्ट बोलता है हाँ, 60 seconds में मैं तो 140 वर्ट बोलती हूँ, इंडिया नौरत को बोलने में कभी कोई नहीं बीट कर सकता है तुम हमको बोलने का वस्ते कही को रोपता है अंकल होता हमको कभी किट कोई नहीं बोलता था, पर उसका विकिट पेले ही गिर गया अच्छा हुआ, बहुत अच्छा हुआ, वो हमारा वस्ते रोट किलियर बना के गया कितना पॉलिसी से काम लिया जो रुपिया तुमको शादी का बाद मिलने का था पहले मिल गया अभी हम लोग शादी बना के किदर भी हालीमून को जा सकता है नहीं तुमसे कौन शादी करेगा, ड्रीम मत देखो मिस्टर और ड्रीम देखना है तो बहाँ जा कर देखो अच्छा वा तुम आगे, मुझे बहुत देर से बोल कर रहा था यह सब क्या है? यह सब मैंने करी दा कितना ब्यूटिस ब्रॉक है है न, और भी कुछ कपड़े खरीबे कितना प्यारा कलर है और थोड़ी से जेवर तो तो शाविन में एकदा बच्परण हो गई यह स्टैट्स बिल्कुल लेटस डिजाइन की और यह निकलस भी मैंने लिया शादी से पहले सारा सामान खरीज लिए सारा सामान कहां, थोड़ी से कपड़े थोड़ी से जेवर पर अजय तुम नहीं जानते में क्या-क्या खरीजना चांती हो तुम सारी दुनिया खरीज सकती हो, अपनी पसंद कि हाच, चीज, कार, बंगला क्या-क्या नहीं खरीज सकती हो रेली अजय, I'm so happy, I'm so happy तुम अपने अंकल की कोई यारगार क्यों ही बनाती, कोई painting, कुछ ने कुछ तो करना चाहिए painting, painting कैसे बनो, मेरे पास तो उनकी कोई तस्वीर नहीं है मारे अंकल की एक तस्वीर मुझे मिली तुम्हे कहां से मिली? यह तु नहीं बता सकता पर यह है वो तस्वीर यह यह ना तुम है अंग Absolutely not, तुम असे दिल लगी कर रहे हो पता नहीं कौन दिल लगी कर रहा है अजय यह बता सकती किस आदमी की तस्वीर है मुझे क्या मालूम, होगा कोई, दुनिया में हजारों लोग है तुम यह साथ में की नहीं जानती कहतो दिया नहीं जानती तुम सच कह रहे है लिस अजय, कैसी बातें कर रहे हो मैं कभी छूट नहीं बोलती I am sorry, Liz अच्छा मैं चलो, मुझे एक जरूरी ताम है अजय मैं सिमा के जिकेस लेक रहे है मुझे साथ लेट चलोगे न Sure How sweet Really? Oh no Good morning Father Good morning मुझे Father Gansalves से मिलना है वो तो यह नहीं है लेकिन वो इसी चर्च में आ करते थे हाँ, मेरी जगह कुछ दुरों के लिए आये थे I see इस वक्त हाँ मिलेंगे वो मैं आगाओ चर्च में क्यों, क्या बात है हाँ, कुछ कानूनी मुश्किलान पड़ यह फादर देखे, यहां एक Mr. De Silva रहा करते थे उनके बारे में आप कुछ बता सकते है मैंने सुना तो है कि यहां इस नाम के एक आदमी रहते थे क्या आप बता सकते हैं यह तस्वीर Mr. De Silva की मैं कुछ कह नहीं सकता मैं उनसे कभी मिला नहीं थेंक्यू फादर कुछ पता चला नहीं सर डॉक्टर का कोई पता नहीं क्या कह रहे हूं यह सर इस नाम का एक डॉक्टर गवा आजा उनसे पहले मुल्क छोड़ चला गया सर तुम्हे कुछ पता चला सर आपने जिस लड़की का हुलिया बताया था पूछताच के बाद मालूम हुआ है कि वो लड़की रमेश की औरत थी रमेश का पता चला जी वो अपने सुस्राल गया हुआ है वो लोग जिनों ने लाश दफन की थी उनका कुछ पता चला वो सब लोग दूसरे गाउं से किराए पर आये थे किराए पर क्या मतलग यहां उनका यही पेशा है पैसा मिलता है पीने को मिलता है शराब पी के किसी की भी लाश दफन कर देते हैं ठीका मेरे साथ चलिए बाद मेने पुलीस सेशन बलाना तुम कबरिस्तान जाओ कफिन वगारा निकलवाओ मैं वहाँ पहुंचता हूँ लोज चलिए अजल को देते हैं यहाँ वाँ आपने शायद पहचाना नहीं मुझे मैंने शायद आपको कहें इस आदमी के दफन के लिए मैं आपके पास आया था हाँ यहाद आ गया आदमी लिबास की वेए से कितना बदल जाता है इसके बारे में आप कुछ तफसील में बता सकेंगे मैं कुछ नहीं जानता आप ही ने इसके मरने की ख़बर दी थी आप मिस्टर डिसिलवा को नहीं जानते नहीं तो उस चर्श के फादर कुछ दिनों के लिए बीमार थे इसलिए में महा गया था क्या बात है एक मुश्किल अपड़िया फादर मिस्टर डिसिलवा की बज़ए हमने किसी गलत आदमी को दफन कर दिया गलत आदमी को दफन कर दिया यह कैसे हो सकता है यही तो गलती हो गई मिस्टर डिसल्वा को दफन करने के लिए आपने आदमी कहां से बलवाय थे वो मिस्टर पिंटू उन्हों सबंदबस किया था मिस्टर पिंटू? कहा है रहते हैं? वो असनोरा गाउ में रहते हैं थैंकि फादर आएंदर शायद आपकी मदद की जरूरत पड़े और देखिए अगर आप मिस्टर पिंटू को फिर कभी इस तरफ देखें या मिले तो पुली स्टेशन इतला कर दीजी जरूर कर दो अचान दो आएंदर असल खायम काईदक मुथा काईदक जाएंदर फली झाला याराया सर झाल को खाम र्द है दिए को खला को कर झाल करन Users आप इतने दिन से क्या कर रहे हैं। मेरा ख्याल था इतनी बड़ी रगम की इंशॉरेंस करने से पहले आप लोग काफी इंक्वारी करते हैं। लेकन इंक्वारी कंप्लीट होने से पहले ही Mr. De Silva की डथ हो गई। Mr. Sharma, case बहुत complicated हो चुका। Mr. Sharma, पुलीस इंपारी कर रही है, कोई बात मालूम होने को हम आपको इतना देंगे। Thank you sir. Mr. Sharma, it's all right. Mr. Sharma, may I come in sir? Yes. Mr. Sharma, क्यों, क्या बात? Mr. Sharma, Mr. Sharma, मैं अपना स्टीफा देना चाहता हूँ. Mr. Sharma, किस लिए? Mr. Sharma, क्यों, मैं अपने आपको उल्चा लिया है. Mr. Sharma, कैसे? Mr. Sharma, क्यों, मैं अपने लड़के की जो तस्वीर मुझे दी थी उसे देखकर पता चला Mr. Sharma, क्यों, आज में को मैंने लिस का अंकल समझ कर दफना दिया है? Mr. Sharma, कैसे हो सकता है? Mr. Sharma, क्या तुम लिस के अंकल को नहीं पहचानते थे? Mr. Sharma, मैंने आज तक कभी लिस के अंकल को देखा ही नहीं था Mr. Sharma, क्यों, और लिस भी अपने मरे अंकल को नहीं पहचान सकी? इस वक मैं घर पहुचा, उस वक लिज बेहोश थी, सिर्फ डॉक्टर वहां मौजूद था और डॉक्टर के कहने पर मैंने वहां के लोकल चर्च के फादर से मिलकर लिज के अंकल को दफनाने के इंसाम किया था डॉक्टर कहा है? इंकुरेरी से पता चला है, इस नाम का डॉक्टर गॉआ आजाद होने से पहले हिंदोस्तान चोड़कर चला गया और चर्च का फादर? बिमार थी, उनके जगा दूसरे गाउं से फादर गंसालवस आय थी लेकिन वहाँ के लोगों के बाहरे में फादर गंसालवस को तो कुछ मालम नहीं था लेकिन लाश उठाने वाले तो होंगे? वो सब किराय के आदमी थी एक आदमी की मौत मामूली बात नहीं आसपास के लोगों को तो मालम होना चाहिए उस गाओं के आवाद ही इतनी दूर दूर है अगर कोई बात राज रखी जाए तो किसी को ख़बर भी नहीं हो सकता तफन होने के बाद कोई खास बात भी? एक बात जरूर खटकी लेकिन उस वक बहुत नैच्रल लग रही थी क्या? एक आदमी बहुत रूर रहा था पता चला के मरने वाला उसकी मदद किया करता था और उसी रात एक लड़की को लिख समझ कर मैं उसके पीछे खबरस्तान गया उन लड़की ठीक उसी खबर पर रो रही थी जहां मैंने लाश दफन की थी वो आदमी और लड़की कोन है? पता चला है वो आदमी जस्वांत का छोटा लड़का रमेश है और वो और उसकी बीवी वो लोग कहा है? रमेश अब में बीवी के साथ सुस्फराल गया है खबर आज शाम तक लोट आए था मैंने रिपोर्ट में पढ़ा था कि तुम कबर से लाश निकालने गया है जहां कबर खोदी गई पर कफर में लाश नहीं थी तुम जानते हो मिस्टर डिसुलवा ने बहुत बड़ी रखम को एंशुरेंस करवाया है लेज किस तरह की लड़की है? लेज दौलत की दीवानी है अंकल की मौत के बाद रुपया पानी की तरह भारी उसे बाप की वो जैदाद भी मिल गई है जिसका ट्रस्टी उसका अंकल था तुम उस लड़की को कब से जानते है? कुछ दिन पहले मुलाकात हुई थी उसके हालाद जाने बगार तुमने उसे अंगेजमेंट भी कर लिया प्यार इतना अंधा होता है I'm sorry sir तब इन हालाद का पता नहीं था लेकन मैं अभी लिस से तुम्हारी मुलाकात कब गई? देखो मुसे कुई बात छिपाना मात है कुछ दिन पहले मैं अपनी कार में कलन गोट के रास्ते पर जा रहा था एक दूसरी कार मेरे पिछे आ रही थी अपना है अपना है अपना है वाट द्राइविंग इतनी राइशकाड़ी चलाने कहसे ने दिया अपको इस नन अफ बिज्मिस्ट मिस्टर आप लाइए अपना आप कॉन होते हैं पूछने वाले मैं कॉन होता हूं जी अभी बताता हूं हलो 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 अलो, अजय स्पीकिंग, येस, डी एसपी अजय, देखो केलन गोल रोड पर ग्दी ए 3787 के एक्सिदेंट हो गया है, अहां उसे कहीं पहुंचाने के इन्जाम करो, और देखो मैं वह सामने दरख के नीचे इनजार करा हूँ, ओवर I'm sorry, ये लीजी मेरा लेसंस Elizabeth Silva, thank you, आये दितर श्रीफ ले आईए कानून के बारे में आपको काफी मालूमात होंगी हाँ, मालूमात तो रखनी पड़ती, कहिए क्या बात? मेरी जायदात का जगड़ा है जायदात का? हाँ, मेरी इस गाड़ी से आप ये अंदाजमत लगाए कि मेरी यही हालत है मैं अपने ये डाड़ी के बहुत बड़ी जायदात के मालिक हूँ लेकिन उसके ट्रस्टी मेरे अंकल है जो बहुत कंजूस है, एक पैसा नहीं देती मैं अपने मर्दी से कुछ खर्च नहीं कर सकती मैं से निजबत लगता है आपको पैसे से बहुत प्यार है कितना पैसा खर्च करना चाहती है ओ, ओ, आप नहीं जानती मेरा पैसा और मुझे मांगना पड़ता है मैं एक नई गाड़ी नहीं खरीच सकती आपके नहीं बंगला नहीं खरी सकती आराम से नहीं रह सकती डैडी ने भी अजीब शर्त रखी जब तक अंकल मर न जाए या मैं शादी न कर लू मुझे पैसा नहीं मिलेगा बताईए, यह कुछ शर्त है शर्त तो वाकर बहुत जड़ी है ठीक है, मैं द्रियाफ्त करके आपको बताता हूं आप ऐसा कीजे, अपना एड्रेस मुझे देदीजी ओh, आप नहीं जानते मुझे पैसों के कितनी जरूरत है आपको पैसों के बहुत जरूरत है तो एक काम कीजी अपने अंकल का कला दबातीजी पैसे ही पैसे मिल जाएंगे क्या नहीं जमा, ठीक है जाने दीजे दूसरा आसान तरीका तो यही जै किसी शरीफ आदमी से शादी कर लीजे हाँ शरीफ आदमी? आज कल कहा मिलते हैं? लोग, बहुत मिलते हैं और फिर दूर जाने की भी जुरूरत नहीं मतलब मतलब आप समझ लीजिये न आप है समझा दीजिये न मैं कैसे समझा हूँ मैं खुश शरीफ आदमी और फिर आपको चाहने लगा अच्छा आप मुझे चाहते भी है लिज मैं सच क्या है लिज मुझे नीन दा रही है लिज मैं पूछना चाह रही थी तुम क्या कर रहे हो बेकार बैठो होगे बेकार तो नहीं तुम्हारे फैसले के इंदिजार कर रहा हूँ मैंने तो कहें दिया था इतना बड़ा फैसला दो मिल्क में नहीं हो सकता हाँ ऐसा करते हैं जब तक मैं सूचती हूँ तुम तारे गिने लिज मैंने किताब में पढ़ा है आसमान पर शायद पचास करोड़ पचछतर लाख तीन सो ग्यारा के लगवग सितारे ये तो दूसरों ने गिने तुमने कितने गिने अभी तक तो एक ही सितारा देखा है तुम हासिल करना चाहते हूँ क्या बताओ मुझे उससे प्यार हो गया है क्या? क्या हो गया है? प्यार तुम नहीं जानती प्यार क्या होता है प्यार की ये बातें हमको ना समझाओ प्यार की ये बातें हमको ना समझाओ कैसा होता है प्यार हम नहीं जानते और कोई दिल का अपसाना सुनाओ ये फसाना सरकार हम नहीं जानते कैसा होता है प्यार हम नहीं जानते आप हमसे नहीं दिल लगे कीजिये आईने में जरा अपना मुद देखिये आप हमसे नहीं दिल लगे कीजिये आईने में जरा अपना मुद देखिये कौन यहां किसका हुआ है दिवाना कौन यहां किसका हुआ है दिवाना है ये बाते बेकार हम नहीं जानते कैसा होता है प्यार हम नहीं जानते ला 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 बेकरारी बढ़ाने से क्या पाइदा हम को यूँ आज माने से क्या पाइदा हम को यूँ आज माने से क्या पाइदा जाग के रातों की निन्दे न उड़ा दिल के कसे दिलदार हम नहीं जानते कैसा होता है प्यार हम नहीं जानते कैसा होता है प्यार हम नहीं जानते कब मुलाकात होती है कल करें क्यों? आज? हलो, हलो एंगेजमेंट के कितने दिन बाद अंकल की डैथ वी? दूसरे ही दिन मुझे लिसका फोन मिला कि उसके अंकल गुजर गए मुम्किन है दौलत और जायदाद की दीवानी लड़की ने तुम्हारे दस्तखत के लिए सब कुछ किया हो ताकि काख़ा तुम्हारी गवाही से जादा सॉलिट हो जाए हो सकता है एक दूसरा एंगल भी हो सकता है दूसरा एंगल? शायद लिस्ट किसी के दवाव में ये सब कुछ कर रही हो तुम अपनी इंक्वाइरी जारी रखो सर मेरे ख्याल में ये काम हमाँ अंजे सिट आँ बैठो बैठो तुम एक पुलिस ओफिसार हो और पुलिस को जजबा से काम नगी लेना चाहिए मेरे कमिल सर येस सर कबरस्तान से फिंगर प्रिंट के लिए कफन मंगमारिया गया है और मैंनों से लेबाटरी में भीजा है उसकी रिपोर्ट जन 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 अजे के पास बिजवाद हो येस सर सर आप नएगाओं चर्च में फादर गुंसाल्फी से मिलने गए थे हाँ, क्या वाद आपकी वापसी के बाद उन्हें बदमार्च महा से उठा ले गए किसने बढ़ाया हो उसर से एक आदमी आया गा इस्पेक्टर खान उसके साथ इंगारी की गए इस्पेक्टर खान जो वापस है उन्हें हमारे पास भेज़ते ना येस सर अचे, मामला तो उलजते ही जा रहा लिज आज कल तुमारे घर पगए थी ये मर्डर क्या हुआ मैं डर गई क्यों अब तुम उससे डरने लगी कभी-कभी डरना भी चाहिए इसलिए कि मैं पोलिस आफिसर हूँ तुम्हारे पोलिस आफिसर होने के वज़े से मैं क्यों डरने लगी लेज अब ये भी मुझे बताना पड़ेगा अजय क्या हो गया है तुम्हे मुझे हाँ मैं तुम्हे कुछ चेंज देख रही हूँ पहले तुम घर में हसते हुए आते थे अब आते हो तो तुम्हारी नजरे कुछ कुछ करती हुए दिखाई देती है तुम ठीक है यूलिस मेरी नजरें किसी की तलाश में हैं और तुम ये भी अच्छी तरह जानती हो कोई मुझ्रिम मुझसे बच नहीं सकता मुझ्रिम? मुझसे क्यों कह रहे हो? हो सकता है तुमने अपनी मर्जी से कुछ ना किया हो लेकिन कभी-कभी आदमी किसी के दबाव में आकर जुरूम कर बैटता है वट डू यू मीन? अजय मैं फिल कर रहे हैं तुम मुझसे शक कर रहे हो आग तुम्हारी मौबस से मुझे क्या मिल रहा है? शक? नफरत? लिस, नफरत नहीं मैं आज भी तुमसे प्यार करता हूँ जिंदगी भर तुमसे प्यार करता रहूँगा लेकिन मैं तुम्हारे हाथों में हदकडी नहीं देख सकता तुम्हारे बचाओ के लिए जिंदगी की आखरी सांच तक लडूँगा लेकिन मुझे इतना बता दो तुमने ये क्यों किया किस के लिए किया? लेकिन एजय मैंने क्या किया? तुमने मुझे टेलिग्राम दिया, ट्रंक कॉल किया, मैं तुम्हारी मदद के लिए घर पहुंचा, तुम्हारा अंकल मर चुका था, मैंने खुद उसे दफन किया लेकिन लेज मैंने तुम्हारे अंकल को दफन नहीं किया मैं नहीं जानती तुमने किसे दफन किया, मैं तो घर में बेहोश पड़ी थी यह सिर्फ तुम कह सकती हूँ, क्योंकि तुम्हारे सिवा किसी को पता नहीं कि तुम बेहोश थी या होश में मैंने इस आदमी को दफन किया था मैं तुम्हें पहले भी कह चुकी हूँ, यह मेरा अंकल नहीं है, अचाहे मेरा अंकल नहीं है यही तो मैं जानना चाहता हूँ, अगर तुम्हारा अंकल जिन्दा है तो कहां गया, मर गया तो उसका क्या हुआ क्या हुआ तुम जानते होगे, बस मैं इतना जानती हूँ मेरे सामने मारा था, फिर मुझे कुछ नहीं मालूँ मालूम नहीं या बताना नहीं जाए, अदालत के होक्म से मैंने उसके कबर खुदवाई, तो जानती हूँ मुझे वहाँ क्या मिला क्या मिला? पत्थरों के सिवा वहाँ कुछ नहीं था, कोई लास नहीं थी वहाँ, लिस प्यार आदमी को अंधा बना देता है, लेकिन तुम्हारे प्यार ने मुझे कानूनी मुझरिम बना दिया है अजे, यूर हाटिंग में अंसों से कानून नहीं चुक सकता, लिस परस का पल दा बहुत भारी है तुम पैसे की दीवानी हो, याद है एक दफ़ा तुमने कहा था, पैसे की लिए तुम कुछ भी कर सकती हो वैसे के लालच में तुमने मेरी भी परवाना की, तुमने सोचा महबत बला से खातम हो जाए और तुम अपने अंकल की मौत का सौदा करके तौलत हासल कर ले, एक ही रात में रिच हो जो, फैमुलसली रिच Stop it, stop it, for God's sake stop it मुझे अपने अंकल का खुलिया बताओ, बताओ कैसा था, डिस्क्राइब हीम वो मिदल एज के आदमे थे, गोरे, वेल बिल्ट, उनके बाएर पर एक उंगले नहीं थी Liar Ramesh कौन है बई? मेरे घर में याना खुज अपने घर में, अब इस तक मैं मौझूद नहीं, यह आप कहा से आगए? मैं बहुत देर से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूं, तुम्हारी बीवी कहा है? मेरी बीवी कहा है? आप क्यों कर रहे हैं, साब? Ramesh आप तो पुलिस की वरती मैं साब क्यों, नशा कम हुआ? साब, मेरी बीवी तो अपने माई के गई है, साब मैंने तुम्हारे बारे में सब पता लगा लिया तुम एक मामुली मजदूर हो पर इतनी कीमती शराब कैसे खरीदते हो पैशे से, साब अब यभी बोनस मिला था और कभी-कभी यार दोस्तों से उधार भी ले लेता हूं, साब इसे चुपाने के कोशिश मत करो सच-सच बताओ तुम्हारा बड़ा भाई किस तरह मरा था मेरा बड़ा भाई? मेरा बड़ा मुल गया, साब हाँ, हाँ, तुम्हारा बड़ा भाई, प्रकाश जो तुम्हे समझाने के लिए यहां आया था मैं सच कह रहा हूं, साब लेनी साब यह कोई नहीं है, साब विश्वास किजी मेरा यह कोई नहीं है, साब यह कोई नहीं है क्या, क्या तुम फांसी चाना चाहते हो? ने, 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 साब तो फिर सच सच बताओ तुम्हारे बड़े भाई का खुन किस तरह हुआ था उसकी लाश कहा लेगी बताता हूं, साब मैं सब बताता हूं, साब अंदरे में आपको डरनी लगता है, साब मुझे पॉर्टर रखता, साब मैं बती लख लाता हूं, साब आदने की कोशिश मत करना वरना दोरी मार दूंगा जो, साब कुछ रखताओ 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 पुछ आदने क्या तुम अंदर जो लाश महाँ पड़ी, पहरे परेना हाश मेर साथी साथ FROM कर वो कर दो तुम बाहे निकलो, बाहे निकलो बाहे निकलो अचे मैं तो का परागीती क्यों? मैंने संचा कोई बदनाश मेरा पिचा कर रहे तुम यहां क्या कर रही हो? यही तुम मैं जानना चाहता हूँ तुम रमेश के घर तक कैसे पहुंची? रमेश? कौन रमेश? मैं अपने घर जा रही थी मैंने अपनी आँखों से तुम्हे वहां से निकलो को देखा क्या कर रही थी वहां? मुझे कुछ काम था इतनी रात के? क्या काम था वहां? तुम तो ऐसे पूछ रहे जैसे मैं कुछ मुझरी हूँ मेरे सवालों का सीधा सीधा जवाब दो अजय लिज मुझे सख्ती कने पर मजबूर मत करो साफ साफ बताओ क्या कर रही थी वहां मैं नहीं बता दी तुम नहीं जा सकती क्यों? तुम हिरासत में हो हिरासत में? किस जुर्म में? खून के जुर्म में खून? किसका खून? यह मैं नहीं बता सकती अपने वकील की तहरीर इजास्त के बगएर मुझसे कुछ पूछने की कोशिश मत करना अब तुमसे बात करने के लिए वकील से पूछना पड़ेगा हर मुजरिम को ऐसा ही करना पड़ता है चलो गाड़ी में बैठो मिस्टर खान गाड़ी और रमेश की लाश पूली स्टेशन पहुंचाने के अन्जाम करो और चीफ को इतला कर देनो भाड़ा छलो अपील प्रृम प्रृम ड्रॉम बाट फ्रॉम ड्रॉम अवग ड्रॉम ुच्व अवग बाट करने गट नहीं है लिज कर समान मांँच समान? कहा लका में? नो, कर में, लीज निच्चे है, रेलीज हो चुका है रेलीज हो चुकी? याप, इंपसिबल वाइ इंपसिबल, नेपोलियन बोलता है, दिक्षनरी में इंपसिबल कोई वर्ड नही आप लीज को लॉक अप कर सकता है, वाल हम बल पर छुरा सकता है कर सकता है बाइ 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 वाइ करता है यह में आप लेकर लिस्ट को बेल पर छोड़िया गया है वहाँ आप अब तक मामला कुछ सुलजा भी नहीं दिखो अजय हमारा असली मकसद लिस के अंकिल का पता लगाना इसलिए लिस को मैंने बेल पर छोड़ दिया मेरे दिमाग में एक नया प्लैन है नया प्लैन? हम अजया प्लैन में एक लिरा इस्टेशिटी टेन अर्वार में यह प्लैन आर्वा यह जब स्याओते अर्ष्ट यह झाल दिल तूटा रोए नैना दिल तूटा रोए नैना अब प्यार सुमच में आ गया जब देखी बेवफाई दिल दार सुमच में आ गया दिल तूटा रोए नैना क्यों न मेरा दिल जले दर्द के अंगारों में है क्यों न मेरा दिल जले दर्द के अंगारों में है बेखता हो के बेशामिल हूँ खता हो बारों में अब प्यार सुमच में आ गया दिल तूटा रोए नैना अब प्यार सुमच में आ गया दिल तूटा रोए नैना मुझ को ये बदला मिला प्यार के एहसानों का रह गया किस्ता अधूरा अब मेरे अर्मानों का ना वो सपने रहे ना वो अपने रहे संसार सुमच में आ गया दिल तूटा रोए नैना अब प्यार सुमच में आ गया जब देखी बेवफाई दिल ना सुमच में आ गया दिल तूटा रोए नैना इतना सुमच में जब एड भया दिल यूः Liz तुम इतनास faut प्यासमें ट्राड च्रोटा रहाका को ओत अर्यелиर को याथ करता है उसको याद साझार कने के शींवार क्राथी किसी के नजर बदूती है किसी के दनिया बदूती है समझ में नहीं आता है सब क्या हो रहा है वैल बहुत से प्रॉब्लम ऐसा होता है डलदल के माफ़क जितना समझने के ट्राइग करेंगा उतना डलदल में फास्ता जाएंगा वैल फर्गेट इद बूल जाओ लेकिन जो ये कैसे हो सकता है अंकल मेरे सामने मरे और अजय किसी दूसरे की तस्वीर दिखाता है मरने के बाद के अंकल की शेकल बदल गई वैल फोटोग्राफर के मिस्टेक होना सकता चलो डिना जेडिये हम लेकर आया है कहेंगा चलो मुझा भूख नहीं लेगता है के लेकि दम काना कपे देश्टेक कम आप कम आप की चलो पुका भूँ जेदा मैं व। तयोगे घु जेज़? कपस हैThat's है तयोगे? तयोगे तयोगे तयोगien की ओँा कैदू कर दो कर दो कर दो जाराए यहजा जाराए आप मेंको ताम देले कहा है मैक अ में सर यहज अटाप शी पोड़ा गई सर यह जारा है मौत स्ट्रेंगुलेशन से हुई है और लाश मिले से कुछ दिर पहले मर्ड़क हुए था कौन थी वह? मरने वाली का नाम माया था यह उस रमेश की बीवी है जिसका मर्डर कुछ दिन पहले हुए था मिले पती रमेश बहुत ही बुरे आदमी थे शराव उनके लिए बाप भाई और उनकी और से बढ़के थी वो एक वक्त की शराव के लिए बड़े से बड़ा पाप कर सकते थे उनके पाप की वजह से शायद अब मेरी जिन्दगी भी खत्रे में है कोई औरत कभी अपने पती के पाप जाहर नहीं करती लेकिन अब ये बोज मुझसे नहीं उठता एक दिन उनके बड़े भाई प्रकाश उनको समझाने के लिए मेरे घर आए थी प्रकाश भाईया बहुत शरीफ आदमी थे दोनों भाईयों में खिरेलू हालात पर छगड़ा शुरू हुआ ये छगड़ा आइस्ता आइस्ता बढ़ता ही गया शर्म नहीं आती ना भाप को पूछता है ना औरत की ख़बर लेता है मा को जला जला कर माल डला अब मेरी जान देगा दिन शराब, राज शराब शराब किसी वा कुछ दिखाई नहीं देता क्या देखूंँ? किसको देखूंँ? तुम लोग भूखे मर तो मर जाओ मैं क्या करूं? मुझे पीने को ने मिलते, तुम लोगको खाना कासे दो वैं वी teor había है का, खिक रिका सेवका यदिए! वी टो गिलाओी टन है labपिकरा जतो गिलाई मैं जतो labपिकरा जतो labपिराइ एक वे वी लोंध जतो नजी जतोलम जतो खिर वोड़ कि रष Как हो ब का सा खउ़ तुमने बिएको माचाला! माचाला, तुमने बिएको माचाला! इज खुड़िगी एप को दो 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 दो, दो दो मुझे जाने दो, मुझे जाने दो मुझे जाने दो, मुझे जाने दो, मुझे जाने दो, मैं पहले नहीं जानती थी कि लाश किसने खरीदी लेकिन खत तो अधुरा है इंकम्प्लीट यह सर लेकिन इस हर से प्रॉब्लमumuz भॉगया, कि डिर्ट बॉडी प्रकाष की लिधी लेकिन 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 के मुझे ट्रंटल के अंकव्ध तो द्यच़ लाश खुरीदने वाला कौन हो सकता है हो सकता है यह लार्ष लिस्क के अंकल ने खरी दिया है तो हमें लिस्क के अंकल का पता लगाना चाहिए यह सर एक इंफरमिशन और है हमारी इंस्ट्रक्शन के मतावक इंशिरंस वालों ने लुपया लिस्क को दे दिया है यह बहुत अच्छा हुआ जो कोई भी यह कर रहा है वो पैसे के लिए कर रहा है अब जब लिस्क को पैसा मिल गया तो वो लोग और हाँ, मिस्टर जो अब तक लिस्क के साथ ही है न जहाँ तुम्हे टेम बोलर तुम्हारा सिटे में कोई गर्ल फ्रेंड है क्यान है मुसकर Suzy Oh yes Suzy हम अभी जाएंगा Suzy को लेकर आएंगा कैको वो रात को तुम्हारा साथ रहने सकते मैं अकेली रह सकते मुझे किसी की जरूरत नहीं वेल हमको मालूम जरूरत है इदर का बिली लोग कौनसा कबाट खोलेना क्या निकालेना हम जाएंगा Suzy को शाम तक लेकर ही चाहिए तुम्हें को पका करके रात को आएंगा Stop the car आएंगा अम तेर तुम्हे सरगोदर सफस्व जाएंगा प्रूरत सका है सर थकते गवराओ नहीं, मैं तुम्हारे पास खाली हाथ आया हूँ, लेकिन खाली हाथ जाना नहीं चाहता हाथ पहलाने से हाथ नहीं भरता, तुम्हें अपने ही दर्वादे से भिकारी की तरह खाली हाथ जाना पड़ेगा ज्यादा जिद ना करो, मैं समझाना भी जानता हूँ, और जिद को तोडना भी जानता हूँ वो कोई और होंगे जिनको तुमने कुचल दिया होगा, तुम मेरी जिद नहीं तोड़ सकोगे मैं एक कमजोर औरत को जिद का मौका नहीं दूगा मैंने राद भी तुमसे पूछा था कि अजय को लेटर और बैंक के लिए चेक लिखती हो या नहीं मैंने पहले तुमसे कह दिया था ना मैं अजय को लेटर लिखूँगी ना चेक पर दस्तखत करूँगी जब तक तुम यह नहीं बताओगी कि अंकल का क्या हुआ अंकल को फूल जाओ तुम अपने लिए सोचो अपने दोस के लिए सोचो तुम्हारी महबत और जिंदगी कबर के अंधेरे में खो जाएगी मुझे अंधेरे से डर नहीं लगता दोस्त ने आँखे फिर लिए महबत बरबाद होगी जिंदगी का कोई भरूसा नहीं तुम मुझे ने मेरा सब कुछ खत्म कर दिया तुम सब कुछ खरी सकती हो अपना दोस्त अपना प्यार अपनी खुबसूरा जिंदगी सिर्फ धाई लाग के चेक के बने में तुम जैसे भीकारी से में कुछ नहीं खरी सकती अगर तुम नहीं खरी सकती हो तो फिर तुम्हारे आजय को इज़त, नौकरी और अपना करियर सब को बेशना पड़ेगा जिसकी एक कीमत लग चुकी है और वो कीमत तुम्हारे ये गंदे और खुनी हाथ अदा करेंगे नहीं, शायद तुम्हें इसकी खबर नहीं कि जमाना उसके लिए क्या फैसला कर रहा है पुलिस ऑफिसर आजय की कार्रवाईयों पर शुमा पहले लाश गायर और फिर लड़की गायर मेरी ये सब छुक, तुम किसी के जिंदगी से नहीं केल सकते हैं मैं पुलिस में कहते हैं मेरी परजी के खिलाब यहां से तोड़े नहीं जा सकता है अगर तुम जाने की कोशिश करोगी तो जिंदा नहीं जाओगी तुम्हारी लाश जाएगी मुझे एल पारुष से मिलने दो, मैं वादा करती हूँ, इंशुरस का सारा रुपिया में तुमे लाकर दे दूगी मैं जीने की उमीद पर मौत का खत्रा मौन नहीं ले सकता अगर इतबा नहीं तुम मेरे साथ चलो, जाएग केश करवा के मैं तुम्हे पैसा वही दे दूगी गया हुआ वक्त वापिस नहीं आता, वो टाइम गुजर गया जब मेरा आदमी परनोट लेकर तुम्हारे पास गया था तुम चाहती तो उसी वक्ष दे सकती थी मुझ पर एकिन किरूँ, मैं तुम्हें दोखा नहीं दोगी, मुझे जाने दोखा नहीं, मैं इतना बड़ा खत्रा मूद नहीं लूँगा केश मैं तुम से नहीं, अजय से लूँगा तुम सिर्फ चेक पर दसखत करोगी दसखत? हाँ, दसखत ये रही तुम्हारी चेक बुक और अजय के नाम एक चिठी लिखो के जहां कहा जाया कैश पहुचा दे तुम्हारी और अजय की जिंदगी से मौत का साया सिर्फ इसी तरह हट सकता अजय, अब तक तो हमने जैसा सोचा था वैसा ही हो रहा है वो लोग लीज को ले गए उससे पैसे मांगेंगे मुझे यकीन है कि उसके बाद उनका हाथ तुम्हारी तरफ जरू बढ़ेगा कोई ना कोई फैसला तो होना ही चाहिए इसी फैसले के लिए तुम्हें तुम्हें खत्रे में डाल रहा हूँ लो अखरी खंञा कहलो आखरी खंञा तुम्हें खालो अखरी खाना तो क्या उसके बाद रावाना मालूमनहीँ क्या पात करता एंकल तुमको ना का और reactive दों भाठनस्ए ना मालू legisl Goodbye और खाने के बाद का पुरुगराम नहीं मालूम। कबर मत अपनोगा तुम। खाना खाओ। मगर अंकल हाथ तो बंदा वाए। खाना कैसे खाएगा। हाथ बंदा है तुम मुझ से खाओ। अरे हम कुछ जानो और जो मुझ से खाएगा। खाना तो खालो। तो फ्लेट पर इसल्वाथ खोलो। आतना यह खोलेगा। तो यह आवरे में अब तरह खोपड़ खोलेगा। क्या बला। तो अब आप वह भी बला। यह खाना प्योगी काया। यह कुछ आदू की रहा हम कुछ चालता नहीं। अगर कोई ज़रूरत पड़ा है तो मज़े इतला कर देना। ओकी सर। ज़र। अजय अब मेरे सामने तुम्हारी सिंदगी का सवाल है। थोड़ी सी दौलत के लिए मैं तुम्हें खत्र में नहीं डाला चाहती, चेक भेज रही हूँ, क्याश करा लो, कहां पहुंचाना है इसकी इतला तुम्हें मिल जाएगी हलो, आजे स्पिकिंग, तुम्हें रिसके चिप्ठी मिल गई? हाँ, मिल गई आज शाम को चार बजे केशने कराना, उत्तर जाने वाले हाईवे पर बिलकुफ सीधे, बंदरा मील के बात पैटल पंप है पैटल पंप? हाँ, वहाँ तुम्हें तुम्हें पूर इतना मिल जाएगी, दर्दस के नूट लाना और याद रखो, पुलिस के जरी हमें घरने को शिश्मत करना, तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा, तुम्हें भी मारे जाओगे, और लेस भी हेलो, हेलो आपने मुझे बुलाया, क्यों? मैंने आपको इसलिए तकलीफ दी है, कि मैंने एक प्लान बना रहा है अगर आप राजी हूँ, तो सारा रुपिया हम आपस में भाट लेगे, किसी और को देने के जुरू होती नहीं प्लान क्या है? प्लान तो ठीक है, अच्छा, मैं आपको वही मिलूगा अच्छा, मैं चलता हूँ सुनिये, कोई करबड तो आप बिलकुल बेसे कर रही है Yes, yes, you don't worry, sir Right, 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 sir Thank you Tank full karduk Acha, sahabem साव आपके लिए चिट्टी है किस में दिया तुम्हें ये चिट्टी मैं नहीं जानता साव उन्होंने आपकी कार का नंबर बताया और कहा है सापको देदना और बहुत अर्चंट है हुआ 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 है हलो, हलो, सर मिस्टर अजय को मेसेच अजय, पैट्रोल पाम से एक चिथी मिल गई है उसमें लिखा है, रियोडा से बारा मिल दूर, एक बड़े पत्थर के पास दूसरी चिथी मिलेगी मेरा ख्याल है, मैं पंदरा बीस मिने वहां पहुंच जाओंगा अभी तक तो कोई गाड़ी पीछे दिखाई नहीं दे रही, मेरे ख्याल में आप कोई खत्रा नहीं फिर भी मैं वहां पहुंच के इतला करूंगा, ओवर मैंने तुम्हें पहले ही मना कर दिया था, कि पुलिस का चक्कर चलाने की कोशिश मत करना तुम अपने आपको फस्यादा चालाक समझते हैं खबरदार, हुई हरकत महीं कर गरी रोको, stop it don't move गरी पीसे दो कर अरल सकत्स लपे प्ला कर दिदे कर दो कर दो कर प्हा पुलिस से कहो के तुम्हारी चान खत्रे में और वो तुम्हें दो घंटे तक तलाश ना करें वनना तुम्हारी और लिस की चान जाएगी चलू करो ट्रांस्मिशन और जो कुछ मैंने कहा वो ही कहना समझें करें दो घंटे के लिए मुझे तलाश करने कोशिश मत कर दो मेरी और लिस की जिन्दगी खत्रे में हैं मैं आपको जेवडा के चान तरफ पुलिस चौकियों को खबर कर दो जिकार नमर जी डी ए ती फूसी को खत्रे में है तलाश करें विस्टर खान चलो उतरो, क्विक क्विक ऐसे ओके मैं इनको साथ लेकर चलता हूँ आपकारी लेकर आईए आपको क्विक हसाथ पुले साथ जापको जापको क्या नाम है तुछारा? कहा ले जारे होची? कि इतना खतरनाक चुरूम करके तुम पुलिस के हाथों बचने ही सकोगे पुलिस? हुँ! तुम्हारी जली हुई गाड़ी गेखकर वो समझेंगे तुमने खुदकुशी कर ली और जब तक वो तुम्हारी लाश तलाश करेंगे हम अपने खिकाने पत पहुं जाएंगे हॉई भाँक खटयई हArefff हॅ हृ हुई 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 हु हुई प्हुच। फटाए widget हैंशान संदो स गॐअू कैना एटाएफू बशने कैने वThere लिए भीए नहीं एटाएज बदlay हु़ हेँ वाँश्ध लुथए्ट खुर्ञ खुर्ण खुर्ण जय कढ़ खुर्ण खुर्ण । तुर्ण पुर्ण पुर्ण अपर्ण लिसकाहई तंप पुर्ण तंप जान देखो लेगा जान, जान नहीं, तुम रुपा ले सकते हो, उसकी जान नहीं ले सकते आमे दो उसे, आमे दो आमेड़! आमेड़ ुपा जेखो आमेड़! आमेड़ बुम आमेड़ नहीं! ललानी चुपुकंग! सुपूुँग! चुदुदुँदुप, मेड़ कि रियों कि! drugबुद रित्का आमेड़ आमेड़! चुबद आमेड़ आमेड़! Uapp, ohhh! Ohhhhh! हुआ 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 हु प्रूर अजर प्रूर अग। प्रूर अव्र अग। हाई! काही! लुष! लुष! लेंट! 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 मुम! अजफित का हो! लेंट! कि क्या हमसी लुड़ा है मायख हैं काई अब माल इघ हो लुड़ा मायख हो लुड़ा दुड़ा लिज तुमको काफे तकलिफ उठानी पड़े लेकिन लिज तुने मेरे लिए अपनी जान खत्र में क्यों ना लिए अजय नहीं मैं तुमने ही जाने दूगी जाने दूगी जाने दूलेश आजय सुनो करन दूगीा यूश विए यूश यूव यूव यूप इख प्रहादाल जब काती है इसे इसे अजती झूंकरी पादर जोarn Beach नहीं, मैं फादर गंसाल्विस नहीं, तुमने उन्हें देखा नहीं, वो भी मुझे नहीं जानते, इसलिए फादर का लिबास पहन कर फाइदा उठाया लेकिन इस सब तुमने क्यों किया अंकल, क्यों किया मुझ पर इतना कर्स हो गया था, जिसे मैं अदा नहीं कर सकता था और मैं तुम्हारी जायदाद को बरबाद भी नहीं कर सकता था लेकिन तुम मेरे आंकों के सामने मर रहती अंकल नहीं, हमारा टेलिग्राम मिलने के बाद, जब तुम आई, उस वक्त डाक्टर, इंजेक्शन की तयारी कर रहा था वो इंजेक्शन, दिल की धड़कन ठीक करने के लिए नहीं था बलके थोड़ी देर के लिए, बेहोश करने के लिए था मैं बेहोश हो गया, तुमने समझा, अंकल मर गया तुम बधवास हो गई, डाक्टर ने तुमें बेहोशी की दवा दे दी इतनी देर में, मेरा दिल काम करने रगा, मैंने अपनी जगह परकास की लाश रख दी अपने आपको छुपाने के लिए, फादर घंसालवीस का खून करना पड़ा लेकिन आज मरते वक्त मुझे ये पता चला, के गलत चालों से इंसान जिंदगी की बाजी कभी नहीं जीच सकता नरो बेटी, नरो अजर लेख गुना, मेरे साथ खत्म हो रहे हैं लेकिन लिस की जिंदगी को इसके थाय से भी तू रखना अजर बागा मिस्टर रखना वहाँ उपर एक मकान है, उसकी तलाश ही नीची ठीके सार सार, मिस्टर अजर अरे, इसको तो बहुत सख चोट लगी अजर, तुम पॉरन ले डॉक्टर के पास लेजा मैं सब यहाँ देखता हू सर, एक लाश इदर पड़ी है, और अपाउं का बैग इदर नीचे रहके है बैग इदर है, और बैग का लेकर जाने वाना भी बाप का माल समझ के लेकी जा रहा था क्यो है यहाँ अजर, तुम ने इस केस को बड़ी बहादरी और खुशूरती से हैंडल किया मैं खास तोर से तुम्हारी तरफियं के लेरिक मंद करूँगा Thank you Sir Sir Olis कi Ancle वो मैं देख लूँगा, तुम लोग जा का मेरे कले लग जजा, तो जाने जाना हा मेरे कले लग जजा, ओ जाने जाना खुशी है जिन्देगी है नई दुनिया मिली है आ मेरे गले लग जाँ हो जाने जाना